आज है 9 अक्टूबर 2023, दिन सोमवार। Welcome back to clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। छोटे शहरों में चलेंगी दस हजार इलेक्ट्रिक बस। केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी रविवार को मध्य प्रदेश के धार जिले पहुंचे, जहां उन्होंने पीजी कॉलेज स्थित ऑडिटोरियम में आयोजित प्रबुद्ध जन सम्मेलन में शिरकत की। इस सम्मेलन में जनता ने उनसे भविष्य के फ्यूल, सरकार का नजरिया और ग्रामीण क्षेत्रों में ट्रांसपोर्टेशन के लिए भविष्य की एनर्जी के बारे में कई सवाल पूछे। मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा कि प्रदेश के छोटे शहरों के अंदर दस हजार इलेक्ट्रिक बसेस चलाई जाएंगी। इसका इम्प्लीमेंटेशन बहुत जल्द शुरू होगा। मध्य प्रदेश में चुनाव की तारीखों का आज हो सकता है ऐलान। चुनाव आयोग ने मध्य प्रदेश समेत सभी पांच राज्यों की चुनावी तैयारियों की समीक्षा कर ली है। आयोग ने सभी राज्यों के निर्वाचन अधिकारियों से वीसी के माध्यम से तैयारियों को लेकर चर्चा भी की। चुनाव आयोग ने आज चुनाव की तारीखों का ऐलान कर सकता है। इसके बाद ही पूरे प्रदेश में आदर्श आचार संहिता लागू हो जाएगी। इस बार भी पिछले वर्ष की तरह एक चरण में मतदान होगा। जानकारी के अनुसार मध्य प्रदेश में नवंबर के तीसरे या चौथे सप्ताह में मतदान हो सकता है। Kamal Nath का तंज, बोले उल्टा सर्वेक्षण करवा रही भाजपा, इन्हें इस चुनाव में निपटाने की तैयारी। मध्य प्रदेश कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष Kamal Nath भाजपा पर तंज कसने का कोई मौका नहीं छोड़ रहे। उन्होंने इस चुनावी माहौल को गर्म करने के लिए ट्वीट कर भाजपा पर निशाना साधा। उन्होंने चुटकी लेते हुए ट्वीट किया कि मध्य प्रदेश की जनता के बीच अब ये बात हास्य उपहास का विषय बन गई है कि भाजपा एक ऐसा उल्टा सर्वेक्षण करवा रही है जिससे ये मालूम पड़े कि कौन सा भाजपाई प्रत्याशी सबसे कम वोट से हारेगा, तो फिर उसे ही टिकट दिया जाए। Maihar के जिला बनने के बाद पहली बार दौरे पर पहुंचे सीएम, मां शारदा का पूजन अर्चन कर आशीर्वाद लिया। Maihar नया जिला बनने के बाद पहली बार सीएम shivraj Maihar पहुंचे। उन्होंने माता शारदा को Maihar मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने Maihar जिले को माता शारदा के चरणों में समर्पित करते हुए यहां मां शारदा लोक बनाने का ऐलान किया, जिला समर्पित किया। उन्होंने पत्नी साधना सिंह के साथ मां शारदा का दर्शन पूजन किया। Maihar को जिला बनाए जाने के 48 घंटे के अंदर सीएम जिले में आए हैं। कांग्रेस विधायक सचिन बिरला भाजपा में शामिल। खरगोन के बड़वा विधानसभा से कांग्रेस विधायक सचिन बिरला ने विधिवत भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर ली। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा और संगठन मंत्री हितानंद शर्मा ने भाजपा की सदस्यता दिलवाई। हालांकि सचिन ने अक्टूबर 2021 में हुए उपचुनाव के दौरान ही मंच से कांग्रेस छोड़कर भाजपा में जाने का ऐलान कर दिया था।
एमपी में आगामी चुनाव और त्योहारों को लेकर अलर्ट। मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में पुलिस ने कॉम्बिंग गश्त अभियान चलाया है। इस दौरान आतन अपराधियों, बदमाशों के खिलाफ बड़ा एक्शन लिया गया। पुलिस ने अपराधों पर नियंत्रण और फरार इनामी आरोपी की धरपकड़ की। इस कार्रवाई के दौरान सात सौ सड़सठ आरोपियों को गिरफ्तार किया गया। पुलिस के इस ऑपरेशन से अपराधियों, बदमाशों में हड़कंप मचा हुआ है। mp chunav में कांग्रेस का बड़ा प्लान, एससी एसटी के लिए लाएगी अलग वचन पत्र। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में जीत की दहलीज तक पहुंचने के लिए कांग्रेस चुनाव रणनीति को अंतिम रूप देने में जुटी है। अपने दम पर जादुई आंकड़ा हासिल करने के लिए पार्टी समाज के हर वर्ग को साधने में जुट गई है। पांच चुनावी गारंटीज के साथ पार्टी अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए अलग से वचन पत्र भी तैयार कर रही है। बता दें कि मध्य प्रदेश में बयासी विधानसभा सीट्स ऐसी हैं जो इन दो वर्गों के लिए आरक्षित हैं। पशु चिकित्सकों की निगरानी में एयरफोर्स परिसर में नीलगायों को पकड़कर कूनों में छोड़ा जाएगा। एयरफोर्स परिसर में नीलगायों को पकड़ने का काम पशु चिकित्सकों की निगरानी में होगा। इसके लिए वन विभाग ने पशु चिकित्सकों की टीम से संपर्क कर लिया है और कार्य योजना तैयार है। अब पशु चिकित्सकों की मौजूदगी में बोमा तकनीक से पकड़ने की कार्रवाई की जाएगी। एयरफोर्स परिसर में 200 से ज्यादा नीलगायें हैं, जिनके कारण परेशानी होती है। देश के महत्वपूर्ण एयरबेस में शामिल ग्वालियर एयरबेस पर नीलगायों को हटाने के लिए लंबे समय से तैयारी चल रही थी। इंदौर से विदा हुआ मानसून, अब धीरे धीरे बढ़ेगी ठंडक। अक्टूबर माह शुरू होते ही अब रात और सुबह गुलाबी ठंडक महसूस होने लगी है। फिलहाल हवा की दिशा उत्तरी बनी हुई है और आर्द्रता भी कम हो रही है। रविवार को दिन का तापमान 34 डिग्री सेल्सियस था, जो सामान्य से एक डिग्री ज्यादा था। रात का तापमान 20 डिग्री रहा। अगले दो चार दिनों तक तापमान 30 से 32 के आसपास रहेगा। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि अभी मौसम बदलाव का दौर है। इस समय दिन में गर्मी रहती है और रात को ठंडक होने लगती है। नरेला विधानसभा क्षेत्रवासियों को मिली बड़ी सौगात। मध्य प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास कैलाश सारंग ने भोपाल के नरेला विधानसभा को बड़ी सौगात दी। उन्होंने करोड़ों की लागत से निर्मित थ्री टीयर सिस्टम फ्लाईओवर का भूमि पूजन किया। इसके साथ ही शासकीय महाविद्यालय नरेला का लोकार्पण भी किया। वन मंत्री शाह ने दिव्यांगों को कहा, लूला लंगड़ा, लोग बोले भगवान न करे आप हो जाएं तब मालूम पड़ेगा। मध्य प्रदेश के खंडवा में इन दिनों प्रदेश के वन मंत्री विजय शाह का एक वीडियो जमकर वायरल हो रहा है। वीडियो में वन मंत्री शाह दिव्यांगों को लंगड़ा लूला जैसे अमर्यादित शब्द कहते दिख रहे हैं। मंत्री के ऐसे शब्दों को लेकर अब दिव्यांग संगठनों ने मोर्चा खोल दिया है और मंत्री पर एफआईआर दर्ज कराने की बात कर रहे हैं।
पाँच राज्यों में चुनाव से पहले पूर्व पीएम की एंट्री, राज्यसभा सांसद बोले। मध्य प्रदेश सहित पाँच राज्यों के चुनाव में अपूर्व पीएम की एंट्री हो चुकी है। BJP के राष्ट्रीय प्रवक्ता और राज्यसभा सांसद सुधांशु त्रिवेदी ने पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के बहाने कांग्रेस पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि जब हमें वायुसेना के लड़ाकू विमान उड़ाने थे, तब हम शांति के कबूतर उड़ाए। उन्होंने राहुल गांधी को चिर व्याकुल नेता बताया है। जमुनाबाई के दो रुपए तैंतीस साल बाद भी नहीं बोले सीएम। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने रविवार को सीहोर जिले के दौरे पर पहुँचे, जहाँ उन्होंने बुदनी के जहाजपुर में विभिन्न विकास कार्यों का भूमि पूजन किया। इस दौरान एक अलग ही नजारा दिखाई दिया। दरअसल सीएम से मिलने एक बुजुर्ग महिला आई, जिनका नाम जमुनाबाई है। मुख्यमंत्री ने जमुनाबाई को देखा और उनके चरण स्पर्श कर उन्हें गले से लगा लिया। सीएम ने बताया कि जब वो पहली बार विधायक का चुनाव लड़ रहे थे तो जमुनाबाई ने उन्हें आशीर्वाद दिया था और इलेक्शन लड़ने के लिए दो रुपए भी दिए थे। शहडोल में अवैध रेत भंडारण को लेकर आक्रोश, ग्रामीणों ने किया चक्का जाम। मध्य प्रदेश के शहडोल जिले में अवैध रेत भंडारण को लेकर ग्रामीणों ने जमकर प्रदर्शन किया। आक्रोशित ग्रामीणों ने रविवार को स्टेट हाईवे पर चक्का जाम कर दिया, जिसके बाद खनिज विभाग के अधिकारी मौके पर पहुँचे। ग्रामीणों को समझाइश देकर ट्रैफिक जाम खुलवाया। वहीं ग्रामीणों के विरोध के बाद आठ से अधिक माफियाओं के खिलाफ मामला दर्ज किया। मध्य प्रदेश के पांच करोड़ से ज्यादा मतदाता करेंगे भाजपा कांग्रेस के भविष्य का फैसला। आगामी विधानसभा चुनाव के लिए प्रदेश के कुल मतदाताओं की संख्या पांच करोड़ इकसठ लाख छत्तीस हजार दो सौ उनतीस है। वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन से विधानसभा चुनाव में मतदाताओं की संख्या को देखने पर पता चलता है कि हर चुनाव में मतदाता संख्या में वृद्धि होती रही है। मध्य प्रदेश के गठन के बाद उन्नीस सौ सत्तावन में पहले चुनाव हुए थे। उस वक्त प्रदेश में एक करोड़ अड़तीस लाख इकहत्तर हजार सात सौ सत्ताईस मतदाता थे। केबीसी में सीएम शिवराज को लेकर पूछा गया सवाल निकला फर्जी। कौन बनेगा करोड़पति में पूछे गए एक सवाल का वीडियो जमकर वायरल हो रहा है, जिसमें शो के host Amitabh Bachchan hot seat पर बैठे हुए प्रतियोगी से ये पूछते दिखाई दे रहे हैं कि किस मुख्यमंत्री को घोषणा मशीन कहा जाता है। इस प्रश्न के जवाब में कंटेस्टेंट मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान का नाम लेते हुए दिखाई दे रहा है। इस वीडियो को सोशल मीडिया में जमकर वायरल किया जा रहा था, जिसके बाद जनसंपर्क विभाग ने इसका खंडन किया। सोशल मीडिया पर जानकारी देते हुए जनसंपर्क विभाग ने बताया कि सीएम की छवि धूमिल करने के उद्देश्य से इसे काट छांट कर सभी जगह प्रसारित किया जा रहा है। एमपी के शिक्षकों को लेकर Kamal Nath का ट्वीट। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव से पहले सभी राजनीतिक दल मुद्दों को भुनाने में लगे हैं। इस कड़ी में एमपी के पूर्व मुख्यमंत्री Kamal Nath ने शिक्षक अध्यापकों की मांगों को लेकर ट्वीट किया है। उन्होंने कहा कि शिक्षक अध्यापक और गुरुजी संवर्ग लगातार अपनी मांगों को लेकर आंदोलनरत हैं।
केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल बोले, कांग्रेस के पास न कार्यकर्ता न नेतृत्व बचा। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल इंदौर यात्रा पर आई, वो लेसरफा पहुंचे और चौपाटी पर व्यंजनों का स्वाद लिया। उनके साथ भाजपा महासचिव कैलाश विजयवर्गीय और विधायक मालिनी गौड़ भी शामिल थे। मंत्री गोयल ने कहा कि मध्य प्रदेश की जनता भाजपा के साथ है, वो कांग्रेस को भूलकर भी वोट नहीं देगी। एमपी के इस गांव में प्रचार प्रसार के लिए नेताओं की एंट्री पर रोक। दरअसल ये पूरा मामला बालाघाट के कटंगी जनपद क्षेत्र अंतर्गत ग्राम पंचायत अम्बेजरी खैरलांजी गांव का है। यहाँ ग्रामीणों ने अभी से आगामी विधानसभा चुनाव का बहिष्कार करते हुए गांव में किसी भी सज्जन व्यक्ति को चुनाव प्रचार के लिए आने पर रोक लगा दी है। बताया जाता है कि बावनथड़ी नदी पर राजीव सागर बांध के बनने के बाद भी करीब दस सालों से अम्बेजरी से खैरलांजी के बीच सड़क मार्ग पर निर्मित पुलिया हर साल बारिश के पानी में डूब जाता है। आरबीआई ने किया बड़ा ऐलान, अब क्रेडिट और डेबिट कार्ड ट्रांजैक्शन होगा और भी सुरक्षित। क्रेडिट और डेबिट कार्ड यूजर्स की संख्या में लगातार इजाफा देखने को मिल रहा है। इसके साथ में फ्रॉड होने के चांसेस भी बढ़ रहे हैं। इस हाल में कार्ड यूजर्स को ज्यादा से ज्यादा सावधान रहना होगा। आरबीआई ने इसके लिए पहले कार्ड टोकनाइजेशन की शुरुआत की थी। सिस्टम के फायदे को देखते हुए आरबीआई ने टोकनाइजेशन के लिए कार्ड ऑन फाइल के लिए नए चैनल पेश किए हैं। इस नई सुविधा के द्वारा कार्ड धारक अपने खातों को सीधा अलग अलग ई कॉमर्स से जोड़ सकेंगे। वर्ल्ड कप में टीम इंडिया का विजयी आगाज, मुश्किल से निकलकर विराट राहुल ने दिलाई जीत। भारत ने वनडे वर्ल्ड कप में जीत के साथ अपना कदम रखा। चेन्नई के चेपक स्टेडियम में खेले गए मुकाबले में भारत ने ऑस्ट्रेलिया को छह विकेट से हराया। केएल राहुल शतक से चूक गए। उन्होंने सत्तानवे रन की नाबाद पारी खेली। राज्यों के सहकारी विभागों और एआरडी बैंकों का होगा कंप्यूटराइजेशन, केंद्र सरकार खर्च करेगा 225 करोड़। केंद्र सरकार ने पहली बार देश के राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों और कृषि और ग्रामीण विकास बैंकों के लिए फंड्स जारी कर दिए। केंद्रीय सहकारिता मंत्रालय ने बताया कि रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटिव्स को कंप्यूटराइजेशन के लिए फंड जारी किया गया है। चुनाव में कांग्रेस ने पुराने नामों पर जताया भरोसा। मध्य प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने अंत में उन नामों को फाइनल कर ही दिया जिन नाम पर किसी तरह का विवाद नहीं। इनमें इंदौर की चार विधानसभा सीट्स भी शामिल हैं। आइए जानते हैं इन चार विधानसभा सीट्स पर क्या स्थिति है और कहां पर कौन से नेता को कांग्रेस टिकट दे रही है। बताया जा रहा है कि 15 अक्टूबर के बाद कांग्रेस सूची जारी कर सकती है, इसलिए सूची को अभी रोका गया है क्योंकि इस समय पितृपक्ष चल रहा है। लेकिन बीते चार दिनों तक ये मंथन चलने के बाद अंततः विधानसभा चुनाव दावेदारों के नब्बे नाम की सूची तैयार की गई।
कांग्रेस जीती तो मध्य प्रदेश में कौन होगा अगला सीएम? पार्टी ने खोले अपने पत्ते। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर सभी पार्टी इस तैयारी में जुटी हैं। इसी बीच कांग्रेस ने प्रदेश में अपने सीएम कैंडिडेट को लेकर पत्ते खोले हैं। दरअसल कांग्रेस महासचिव रणदीप सुरजेवाला ने कांग्रेस के सीएम फेस को लेकर सभी अटकलों पर विराम लगा दिया है। सुरजेवाला ने कहा कि जो पार्टी का प्रदेशाध्यक्ष होता है वही पार्टी का चेहरा होता है। कदम कदम फिसलने का खतरा, शिवराज सिंह चौहान की एक और बात के चर्चे। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव से पहले मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जहां एक तरफ बड़ी बड़ी घोषणाएं कर रहे हैं तो दूसरी तरफ उनकी भावुकता भरी बातों ने भी सुर्खियां बटोरी। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में भाजपा की ओर से कई दिग्गजों को उतारे जाने के बाद से ही उनके भविष्य को लेकर कई तरह की अटकलें लगाई जाने लगी। इस बीच जब उन्होंने चला गया तो याद आऊंगा वाली बात कही तो चर्चा और भी तेज हो गई। अब एक बार फिर से उनके भाषण का एक हिस्सा बहुत वायरल हो रहा है, जिसमें वो राजनीति के राह को रपटीली बताते हुए कह रहे हैं कि कदम कदम पर फिसलने का खतरा रहता है। तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।